और Juvenile मामले को लेकर भी सुप्रीम कोर्ट आज एक अहम फैसला सुना सकता है। इसी साल 29 जनवरी को कोर्ट ने अपना फैसला सुरक्षित रखा था। बीजेपी नेता Subramanian Swamy और 16 दिसंबर 2012 को दिल्ली में दुष्कर्म की शिकार पीड़िता के माता-पिता ने कोर्ट में ये याचिका दाखिल कर सभी अपराधों में 18 साल तक सामान्य कोर्ट में मुकदमे से छूट देने के Juvenile जस्टिस एक्ट के प्रावधान का विरोध किया है। पीड़िता के माता-पिता के वकील की तरफ से दलील दी गई है कि अधिकार कोर्ट के पास होना चाहिए कि वो अपराध की प्रकृति और आरोपी किशोर की समझ के हिसाब से मुकदमा चलाने के बारे में फैसला ले। हालांकि सरकार ने याचिकाओं का विरोध करते हुए कानून को सही बताया है। आपको हम ये भी बता दें कि 16 दिसंबर की घटना में 4 आरोपियों को मौत की सजा मिली है, जबकि एक आरोपी के नाबालिग होने के चलते उसे महज 3 साल की सजा दी गई है।